देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इन पंद्रह क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इस पूरे टॉपिक के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से सीखेंगे। देखिएगा यहाँ पे क्या होता है, कथन और पूर्वधारणा के क्वेश्चन में क्या होता है कि एक आपका कथन दिया जाता है, ठीक है, और उस कथन के आधार पर कुछ पूर्वधारणाएं, यहाँ पे देखिए धारणा भी मिलेगा, अवधारणा भी मिलेगा, पूर्वधारणा भी मिलेगा और अनुमान भी मिलेगा। यहाँ पे कुछ भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है, यानी कि धारणा भी, अवधारणा भी, पूर्वानुमान भी, है ना, इसके अलावा अनुमान भी लिखा हुआ मिल सकता है। सबको हम लोग बोलते हैं Assumption. इसके क्वेश्चन में हमें क्या करना होता है कि कथन के आधार पे हमें यह तय करना होता है कि इसी कथन के अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है। इसी कथन के अंदर जो कथन यहाँ पे लिखा गया है, जो कथन यहाँ पे बोला गया है, उसी कथन के अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है, उसी को हम लोगों को ढूंढना होता है। तो आइए प्रयास करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, यहाँ पे कथन क्या दे रखा है, बोला है एक माँ ने अपनी बेटी को बताया कि जंक फूड पर टूट पड़ना मोटापे के कारणों में से एक है। जंक फूड पर टूट पड़ना मोटापे के कारणों में से एक है, एक माँ जो है वह अपनी बेटी से बोली है। यह आपका कथन है। अब इस कथन के अंदर इस दोनों में से कौन सा पूर्वधारणा अंतर्निहित है, यह हम लोगों को खोजना है। पहला देख लीजिए क्या है, जंक फूड से मोटापा होता है, यह तो इसके अंदर अंतर्निहित है। देख लीजिए जंक फूड से क्या होता है, मोटापा होता है। ढूंढिए यहाँ पे एक माँ अपनी बेटी से क्या बोला है कि जंक फूड पर टूट पड़ना मोटापे के कारणों में से एक है, यानी जंक फूड खाने से मोटापा होगा, तो वही चीज़ तो यहाँ पे बोला बोला गया है कि जंक फूड खाने से क्या होता है, मोटापा होता है। तो पहला जो अनुमान है वह बिल्कुल सही है। ध्यान रखिएगा कथन और निष्कर्ष अलग चीज़ होता है। निष्कर्ष वह होता है जो निश्चित सत्य होता है, वह अलग टॉपिक है। यहाँ पे कथन और पूर्वानुमान है, ठीक है। यहाँ पे हमें अंदाजा यह लगाना है कि यहाँ जो बात बोला गया है, कथन बोला गया है, उससे कौन सा अवधारणा जो है वह अंतर्निहित है, कौन सा अवधारणा निकलता है। दूसरा, रीता और गीता माँ बेटी है। देखिए तो यहाँ पे किसी पर्सन का चर्चा किया है क्या, रीता गीता का चर्चा किया है? नहीं। तो दूसरा अवधारणा जो है वो आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यानी कि इस कथन के अंदर केवल पहला अवधारणा अंतर्निहित है, तो विकल्प ए जो है वो आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है, कथन देख लीजिए क्या है, बोला है कि रामू मई में यात्रा करने के लिए अप्रैल में रेल आरक्षण करता है। कथन आपका यही दिया गया है और इसी कथन के अंदर हम लोगों को खोजना है कि कौन सा अवधारणा, यहाँ पे धारणा लिखा है, कौन सा धारणा अंतर्निहित है, इस कथन के अंदर कौन सा धारणा अंतर्निहित है, यही हम लोगों को खोजना है। फिर से कथन पढ़िए क्या है, रामू मई में यात्रा करने के लिए अप्रैल में रेल आरक्षण कराता है, मतलब कि रेल रिजर्वेशन कराता है। कब? अप्रैल में कराता है। यात्रा उसको कब करना है? मई में। तो मई में यात्रा करना है और अप्रैल में ही रिजर्वेशन कराया है, मतलब एक महीना पहले करवाया है।
अब इसके अंदर कौन सा धारणा अंतर्निहित है, देखिए कौन सा Assumption अंतर्निहित है। पहला देखिए, रेल आरक्षण एक महीना पहले किया जा सकता है, यह अवधारणा जो है वह इसके अंदर अंतर्निहित है, क्योंकि देखिए मई में उसको यात्रा करना है और, और, और अप्रैल में आरक्षण कराया है, एक महीना पहले कराया है, इसका मतलब एक महीना पहले जो है वह आरक्षण कराया जा सकता है, तभी तो एक महीना पहले आरक्षण कराया है। दूसरा, मुंबई से हैदराबाद के लिए कई ट्रेन है। अब इस क्वेश्चन में देखिए तो यहाँ पे किसी जगह का पर्टिकुलर जगह का चर्चा किया गया है क्या? मुंबई और हैदराबाद नहीं किया गया है, तो दूसरा जो है वो आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यह तो इनलॉजिकल हो गया ना, इसके अनुसार जगह का कोई डिस्कशन नहीं किया गया है कि कहाँ यात्रा करना चाहता है रामू, तो दूसरा आपका अंतर्निहित है नहीं है, तो हमारा आंसर क्या होगा, सिर्फ अवधारणा एक जो है वह आपका इस कथन के अंदर अंतर्निहित है। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा। हमें क्या करना होता है, हमें अच्छी तरीके से पढ़ना होता है कथन, और फिर उसके बाद यह तय करना होता है कि इस कथन के अंदर कौन सा अवधारणा, ठीक है, यहाँ पे अवधारणा मिलेगा, धारणाएं मिलेगा, पूर्वधारणा मिलेगा, अनुमान मिलेगा, इनमें से कोई भी शब्द आपको लिखा हुआ मिल सकता है। ठीक है, सबका मतलब Assumption ही होता है। बोला है कि एक वैज्ञानिक कहते हैं कि पेड़ जंगल में अन्य पेड़ों के साथ संवाद कर सकते हैं। पेड़ जो है ना वो जंगल में अन्य पेड़ों के साथ संवाद कर सकता है और पोषक तत्वों को भी साझा कर सकता है। एक वैज्ञानिक शोध क्या कहता है, एक वैज्ञानिक क्या कहते हैं कि पेड़ जो है ना वह जंगल में एक दूसरे के साथ संवाद कर सकता है और साथ में पोषक तत्वों को भी वह एक दूसरे के साथ साझा कर सकता है। अब यहां से देख लीजिए Assumption क्या बनता है, कौन सा अवधारणा इसके अंदर अंतर्निहित है, पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। पहला देखिए क्या है, पौधे अन्य पौधों के साथ अतिरिक्त पोषक तत्व साझा करते हैं, यह अवधारणा तो अंतर्निहित है, पहला तो सही हो जाएगा। देखिए पौधे अन्य पौधों के साथ अतिरिक्त पोषक तत्व साझा कर सकते हैं, है ना, साझा करते हैं, यहाँ पे तो बोला गया है कि अन्य के संवाद भी कर सकते हैं और पोषक तत्वों को भी साझा कर सकते हैं, तो यह जो बात है वो इसके अंदर अंतर्निहित है। ठीक है, बहुत सिंपल सा टॉपिक है, बस आपको कुछ क्वेश्चन से प्रैक्टिस कर लेना है। दूसरा देखिए, पृथ्वी के नीचे सब कुछ जुड़ा हुआ है। अच्छा, सब कुछ जुड़ा हुआ है, यह तो आपका इसके अंदर अंतर्निहित नहीं है। यह डाटा कहीं यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि पृथ्वी के अंदर सब कुछ जुड़ा हुआ है, पौधे, पेड़ पौधे जो है एक दूसरे के साथ साथ संवाद करते हैं, ठीक है, पोषक तत्व साझा करते हैं, तो पेड़ पौधे के बारे में जानकारी है। सब कुछ जुड़ा हुआ है ऐसा तो यहाँ पे नहीं बोला गया है, तो दूसरा जो है वह क्या है, गलत है। तो हमारा आंसर क्या होगा, केवल एक अंतर्निहित है, केवल अवधारणा एक जो है, केवल यह वाला जो डाटा है वह इसके अंदर अंतर्निहित है। इसको अगर आप पढ़िएगा तो यह चीज आपका क्या होगा, स्पष्ट होगा। ओके, चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन में। अगला देख लीजिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे जो कथन दिया गया है एक बार फिर से उसको गौर से पढ़िए। क्या बोला है? स्विमिंग पूल में उतरने से पहले निर्देश पढ़ ले, स्विमिंग पूल में उतरने से पहले निर्देश पढ़ ले, ठीक है। अब इससे क्या धारणा निकलता है, इसके अंदर कौन सा धारणा अंतर्निहित है, देखिएगा। फिर से देखिए, स्विमिंग पूल में उतरने से पहले निर्देश पढ़ ले, जो यह इंस्ट्रक्शन लिखा होगा वह क्या सोच के लिखा होगा? स्विमिंग पूल का प्रयोग करने वाला लोग पढ़ा लिखा होगा, तभी तो इंस्ट्रक्शन लिखा गया है कि इंस्ट्रक्शन देख करके लोग स्विमिंग पूल के अंदर आएगा, ठीक है। यह सोच करके ही, यह सोच करके ही निर्देश वहां पे लिखा गया है कि लोग निर्देश को पढ़ेगा और उसको उसका पालन करेगा। इसका मतलब स्विमिंग पूल का प्रयोग करने वाले लोग क्या है, पढ़े लिखे हैं, ठीक है। तो इस कथन के अंदर यह अवधारणा अंतर्निहित है। ओके, आगे चलते हैं। दूसरा, स्विमिंग पूल का प्रयोग करने वाले लोग अंधे नहीं हैं, क्योंकि अंधे अगर होगा, अगर अंधे होगा तो फिर वह क्या है, वह निर्देश नहीं पढ़ पाएगा। जबकि यहाँ निर्देश लिखा गया है, इस व्यू से लिखा गया है कि लोग उसको पढ़ेगा, इसका मतलब प्रयोग करने वाला लोग जो है वह अंधा नहीं होगा, क्योंकि अंधा होगा तो वह पढ़ नहीं पाएगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, दोनों अंतर्निहित है। यह जो बात बोला गया है, जो भी इसने इंस्ट्रक्शन, यह इंस्ट्रक्शन लिखा होगा वह कंफर्म होगा कि जो भी स्विमिंग पूल का प्रयोग करेगा वह क्या होगा, वह निर्देश पढ़ सकता है, वह पढ़ा लिखा होगा, और दूसरा वह अंधा नहीं होगा। तो दोनों का दोनों अवधारणा अंतर्निहित है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, रुक जाइएगा, दोनों एक और दो, दोनों का दोनों क्या है इसके अंदर अंतर्निहित है। आगे चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाइए। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है, कथन क्या है, सारनी ने कल के शो के लिए आज फिल्म टिकट ऑनलाइन बुकिंग की। सारनी देखिए क्या की है, कल के शो के लिए आज फिल्म टिकट ऑनलाइन बुकिंग की है। अब इससे कौन सा, इसके अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है, तो पहला देख लीजिए। पहला अवधारणा क्या है, फिल्म के टिकटों को अग्रिम तौर पे बुक किया जा सकता है, तभी तो सारणी एक दिन पहले बुक की है, इसका मतलब अग्रिम बुकिंग जो है वह संभव है। तो यह वाला जो अवधारणा है इसके अंदर तो अंतर्निहित है, है ना। इसके, इसको पढ़ने से यह चीज तो आपका क्लियर होता है। सारणी कल के शो के लिए आज फिल्म टिकट बुक की है, ऑनलाइन बुक की है, कल के शो के लिए आज, यानी कि पहले बुक किया जा सकता है, पहला सही है। दूसरा, फिल्म के टिकटों को ऑनलाइन बुक किया जा सकता है, तभी तो ऑनलाइन बुक की है ना, ऑनलाइन बुक किया जा सकता है तभी तो ऑनलाइन बुक की है, यानी कि पहला और दूसरा दोनों का दोनों निष्कर्ष जो है इसके दोनों का दोनों यहाँ पे जो अवधारणा है वह इसके अंदर अंतर्निहित है। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प बी हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, बोला है यहाँ पे जो कथन है उसको गौर से देखिएगा। सरकार ने सार्वजनिक परिवहन शुल्क में वृद्धि करने का फैसला लिया है। सरकार सार्वजनिक परिवहन जो है उसको क्या किया है, उसके शुल्क में वृद्धि करने का फैसला लिया है।
अब इससे देख लीजिए इसके अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है। सरकार यह जो किया होगा क्या सोच के किया होगा, लोग बढ़े हुए किराए का भुगतान करने में समर्थ है, ठीक है, यह जो अवधारणा है वह इसके अंदर अंतर्निहित है। सरकार परिवहन शुल्क बढ़ाया है, इसका मतलब कि वह जरूर देखा होगा कि जो लोग है, जो आम आदमी है, वह भुगतान जो है बढ़े हुए किराए का भुगतान करने में समर्थ है। तो पहला जो आपका धारणा है वो इसके अंदर अंतर्निहित है। दूसरा, बहुत से लोग विकल्प के रूप में सार्वजनिक परिवहन का प्रयोग करते हैं। अब कितना लोग प्रयोग करता है सार्वजनिक परिवहन का, नहीं करता है, इस बारे में कोई जानकारी हमें नहीं है। तो दूसरा निष्कर्ष जो है, सॉरी दूसरा धारणा जो है वो इसके अंदर अंतर्निहित नहीं है नहीं है। इसको इसको पढ़ने से क्या यह अवधारणा क्लियर होता है? नहीं होता है। तो दूसरा आपका गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या होगा? केवल अवधारणा एक अंतर्निहित है। जरूरत है कथन को अच्छी तरह से पढ़ने का और पढ़ने के बाद यह देखने का कि इस कथन के अंदर कौन सा धारणा जो है वह अंतर्निहित है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कथन क्या है, ध्यान से देखिएगा। कथन बोला गया है कि सरवन को उसके पूरे कैरियर में हमेशा प्रथम श्रेणी से अंक प्राप्त हुए। उसके पिता रमेश ने अपने भाई से कहा, सरवन को उसके पूरे कैरियर में हमेशा प्रथम श्रेणी फर्स्ट डिवीजन आया है। उसका पिता जो है, सरवन का पिता जो है, पिता रमेश जो है वो अपने भाई से यह बात कह रहा है। अब इस इसके अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है? पहला देखिए, सरवन ने एमबीबीएस किया है। अच्छा, सरवन कौन सा पढ़ाई किया है यह तो स्पष्ट नहीं है, तो यह तो अवधारणा इसके अंदर अंतर्निहित नहीं है, है ना। एमबीबीएस किया है ऐसा तो यहाँ से पता नहीं चल रहा है, तो यह अवधारणा इसके अंदर अंतर्निहित नहीं है, तो यह आपका गलत हो जाएगा। दूसरा, सरवन अब एक अभियंता है। अच्छा, सरवन कौन सा कोर्स किया है, क्या इसके अंदर अंतर्निहित है, क्या यहाँ पे कोर्स का चर्चा किया गया है? नहीं, तो दोनों का दोनों गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा? न तो निष्कर्ष एक, सॉरी निष्कर्ष नहीं, न तो अवधारणा एक और न ही दो इसके अंदर अंतर्निहित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, यहाँ पे बोला गया है, कथन है कि छात्र एक ने दो से कहा, एक छात्र दूसरे से क्या कहा है कि मुझे पढ़ने के लिए आपके नोट्स चाहिए। छात्र एक जो है वह दो से कहा है कि मुझको पढ़ने के लिए आपके नोट्स चाहिए। ठीक है, अब इस बात से यह तो आपका कथन है, अब इसके अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है सोचिए जरा। छात्र दो ने नोट्स तैयार कर लिए हैं, तभी तो छात्र एक दो से नोट्स मांग रहा है। छात्र दो ने नोट्स तैयार कर लिए हैं, तभी तो छात्र एक जो है वह दो से नोट्स मांगा है कि भाई हमको आपका नोट्स चाहिए पढ़ने के लिए। इसका मतलब यह क्या सोचा होगा कि उसने नोट्स तैयार कर लिया। तो पहला जो अवधारणा है वह इसके अंदर अंतर्निहित है। दूसरा, छात्र एक उसकी समझ को सत्यापित करना चाहते हैं, चाहता है, ऐसा तो कुछ नहीं है यहाँ पे, है ना, कि छात्र एक जो है दो का समझ चेक करना चाहता है, नहीं, वो अपने मदद के लिए, पढ़ने के लिए वह छात्र दो से नोट्स मांग रहा है। तो नंबर एक जो है केवल अंतर्निहित है। क्यों मांग रहा है, है ना, पढ़ने के लिए मांग रहा है, यह भी स्पष्ट है ना। समझ को सत्यापित करने के लिए ऐसा तो कुछ नहीं बोला गया है, तो दूसरा आपका गलत हो जाएगा। केवल अवधारणा एक अंतर्निहित है, यह इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रहे।
कथन और निष्कर्ष अलग होता है, कथन और तर्क अलग होता है। अभी हम लोग क्या देख रहे हैं, कथन और पूर्व धारणा देख रहे हैं, ठीक है, Statement और Assumption. Statement और Assumption के क्वेश्चन में क्या करना होता है, हमें Statement को अच्छी तरह से पढ़ना होता है और फिर यह देखना होता है कि इसी Statement के अंदर नीचे दिए गए पूर्वधारणाएं में से, Assumption में से कौन सा Assumption अंतर्निहित है, मतलब इसी के अंदर ऑलरेडी है पहले से। गौर से देखिएगा यहाँ पे क्या है कथन, एक्स ने वाई से कहा मैं किशोरावस्था के लिए मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव का शोध करना चाहता हूं। देखिए एक्स किससे कहा है, वाई से कहा है। एक्स क्या बोला है कि मैं किशोरावस्था के मानसिक स्वास्थ्य प्रभाव पर सोशल मीडिया के प्रभाव पर शोध करना चाहता हूं। अब इसके अंदर देख लीजिए कौन सा पूर्वधारणा अंतर्निहित है, किशोरावस्था के मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव को मापा जा सकता है, तभी तो एक्स जो है उसको मापना चाहता है, इसका मतलब मापा जा सकता है। किशोरावस्था के मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव को मापा जा सकता है, तभी तो एक्स जो है वह मापना चाहता है, शोध करना चाहता है। दूसरा, इस तरह के शोध के लिए एक्स के पास कौशल और दक्षता है, है ना, इस तरह के शोध के लिए एक्स के पास कौशल और दक्षता है, तभी तो एक्स शोध करना चाहता है। अगर दक्षता नहीं होगा, कौशल नहीं होगा, तो फिर वह शोध कैसे करेगा। तो यह चीज भी इसके अंदर अंतर्निहित है। एक्स शोध करना चाहते हैं मतलब कि वह दक्ष है, है ना, उसके पास कौशल है। एक और दो दोनों का दोनों क्या होगा, अंतर्निहित होगा, ठीक है। इसके नेगेटिव सेंस में आपको नहीं जाना है। आगे चलिए, अगला देख लीजिए यहाँ पे क्या है कथन, देखिएगा क्या है कथन। यहाँ पे बोला है कि ब्रांच मैनेजर अपने सहयोगी को कहते हैं कि मार्च के अंत में हमेशा व्यस्त होते हैं। मार्च के अंत हमेशा क्या होते हैं, व्यस्त होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा काम होता है। अब इसी के अंदर कौन सा पूर्वधारणा अंतर्निहित है, मार्च के अंत में और अधिक काम होता है, सही बात है, यह चीज़ तो इसके अंदर अंतर्निहित है क्योंकि ब्रांच मैनेजर सहयोगी से बोला है कि मार्च हमेशा व्यस्त होता है, व्यस्त होने का मतलब अधिक काम होगा। दूसरा, समय पर काम की कमी के कारण बहुत अधिक काम एकत्रित हो जाता है, यह तो आपका नेगेटिव सेंस में है। क्या ऐसा यहाँ पे बोला गया है कि समय पर काम नहीं हो रहा है इसके वजह से ना बहुत ज़्यादा काम एकत्रित हो गया है? नहीं, तो दूसरा आपका गलत हो जाएगा। तो केवल एक अंतर्निहित है, विकल्प बी जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर, केवल एक निहित विकल्प बी आंसर हमारा इस क्वेश्चन का यही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन में। अगला देख लीजिए नंबर बारह, तर्क और पूर्वधारणा, मतलब वही चीज है Statement और Assumption. पढ़िए इसको अच्छी तरह से। अधिक उपज के लिए रासायनिक उर्वरकों के बजाय जैविक उर्वरकों का उपयोग किया जाना चाहिए। अधिक उपज के लिए रासायनिक उर्वरकों के बजाय जैविक उर्वरकों का उपयोग किया जाना चाहिए। अब पूर्व धारणा क्या है इसके अंदर अंतर्निहित देखिए। पहला, रासायनिक उर्वरक मनुष्य और भूमि दोनों के लिए हानिकारक है। क्या यह चीज यहाँ पे बोला गया है कि रासायनिक उर्वरक जो है वह मनुष्य के लिए लाभदायक है या हानिकारक है? नहीं बोला गया है। तो यह अंतर्निहित इसके अंदर नहीं है ना। इस पूर्वधारणा को पढ़ के देखिए, क्या यह चीज इसके अंदर अंतर्निहित है? नहीं है ना। रासायनिक उर्वरक जो है वह लाभदायक है कि हानिकारक है, ऐसा कुछ भी यहाँ चर्चा नहीं किया गया है। दूसरा, रासायनिक उर्वरकों की तुलना में जैविक उर्वरक अधिक उपज प्रदान करते हैं। यह चीज देखिए, यह चीज इसके अंदर अंतर्निहित है। अधिक उपज के लिए, अधिक उपज के लिए रासायनिक उर्वरकों के बजाय जैविक उर्वरक का उपयोग करिए। इसका मतलब जैविक उर्वरक का उपयोग करने से अधिक उपज होगा, उपज में वृद्धि होगी। किसके तुलना में? रासायनिक उर्वरक। तो वही बोला है कि रासायनिक उर्वरक की तुलना में जैविक उर्वरक अधिक उपज प्रदान करते हैं। वह चीज़ तो यहाँ भी बोला गया है कि अधिक उपज के लिए जैविक का उपयोग करिए, रासायनिक से यह ज़्यादा उपज देगा, सेम चीज़ बोला गया है। तो केवल दो जो है पूर्वधारणा अनुसरण करता है। देखिए इसके क्वेश्चन में आपको बस अच्छी तरह से ना पढ़ना है Statement को, और फिर यह तय करना है कि जो पूर्वधारणा है उसमें से कौन सा इसी के अंदर अंतर्निहित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। आगे देखिए यहाँ पे क्या है, कथन क्या है, गौर से देखते चलिएगा। बोला है एक विज्ञापन दावा करता है कि हम भारत में सबसे अच्छी बाइक का निर्माण करते हैं, सबसे अच्छी बाइक जिसमें तीव्र गति के साथ अद्वितीय, मतलब इसके समान दूसरा कोई नहीं, सुरक्षा सुविधाएं हैं। एक विज्ञापन दावा क्या किया है कि हम भारत में सबसे अच्छी बाइक का निर्माण करते हैं, सबसे अच्छा, जिसमें तीव्र गति के साथ अद्वितीय सुरक्षा सुविधाएं हैं। अब इस कथन के अंदर कौन सा पूर्वधारणा अंतर्निहित है, इस दोनों में से उसको हमें चुनना है। पहला देखिए, भारत में ऐसी सुरक्षा सुविधाओं वाली कोई अन्य बाइक नहीं है, यह चीज इसके अंदर अंतर्निहित है, क्योंकि क्या बोला है, अद्वितीय सुरक्षा सुविधाएं हैं, अद्वितीय मतलब इसके समान दूसरा नहीं है। ठीक है, तो भारत में ऐसी सुरक्षा सुविधा वाला अन्य कोई बाइक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो बनाया है वह क्या है, अद्वितीय है। फिर से देखिए, एक विज्ञापन दावा क्या किया है कि हम भारत में सबसे अच्छी बाइक बनाते हैं, मतलब उसके समान कोई दूसरा नहीं बनाता है, जिसमें तीव्र गति के साथ अद्वितीय सुरक्षा सुविधाएं हैं। वही बात तो यहाँ है कि भारत में ऐसी सुरक्षा सुविधा वाला अन्य कोई बाइक नहीं है। ठीक है, चलिए, क्योंकि यह अद्वितीय बना रहा है। दूसरा, लोग इस कीमत की बाइक को खरीद सकते हैं। अच्छा, कीमत क्या है इसका और कौन खरीद सकता है इसके बारे में तो कोई यहाँ पे डिस्कशन नहीं किया गया है, तो दूसरा अंतर्निहित नहीं है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, केवल एक पूर्वधारणा एक अंतर्निहित है, यानी विकल्प B is the right answer. Okay, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, कथन यहाँ पे देखिएगा क्या बोला गया है। कथन है कि महापौर ने अपने सचिव से कहा हर शहर में एक पारिस्थितिकी पार्क होना चाहिए, इको पार्क होना चाहिए। इको पार्क का मतलब कि वहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए जाए जो इन्वायरमेंट को कंट्रोल करे। ठीक है, तो यहाँ पे बोला है महापौर ने अपने सचिव से कि हर शहर में एक पारिस्थितिकी पार्क होना चाहिए। अब इसके अंदर क्या धारणा है, कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है, देखिए पारिस्थितिकी पार्क हरित क्षेत्र में सुधार करता है, सही बात है। पारिस्थितिकी तंत्र क्या करता है, इको पार्क क्या करता है, हरित क्षेत्र में सुधार करता है। पारिस्थितिकी पार्क वायु प्रदूषण को कम करने में मदद करता है, सही बात है, इको पार्क का यही रोल है। तो एक और दो दोनों अंतर्निहित है। आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हमारा इस क्वेश्चन का विकल्प बी हो जाएगा, एक और दो दोनों अंतर्निहित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कथन यहाँ पे प्रधानाध्यापिका ने शुल्क संरचना पर चर्चा करने के लिए सभी अभिभावक और शिक्षण कर्मचारियों की एक बैठक बुलाई। कथन है कि प्रधानाध्यापिका ने शुल्क संरचना पर चर्चा करने के लिए सभी अभिभावक और शिक्षण कर्मचारियों की एक बैठक बुलाई है। अवधारणा इसके अंदर कौन सा अंतर्निहित है सोचिए। शुल्क संरचना का पुनर्निर्माण करने की योजना है, तभी तो बुलाया है ना। शुल्क संरचना के लिए बैठक बनाया है, इसका मतलब शुल्क संरचना को क्या करना चाहता है, पुनर्निर्माण करना चाहता है, उसमें संशोधन करना चाहता है, यह तो इसके अंदर अंतर्निहित है। दूसरा, सामान्य सहमति तक पहुंचने के लिए बैठक बुलाई गई थी। अच्छा, बैठक किस लिए बुलाया जाता है भाई? सामान्य सहमति तक पहुंचने के लिए ही, है ना, सबकी सहमति के लिए ही। सबको क्यों बुलाया गया है? सबसे सहमति के लिए ही। तो दोनों का दोनों अंतर्निहित होगा, विकल्प ए भी और विकल्प बी भी। ठीक है, आगे चलिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है। बोला है यहाँ पे कथन कि जीवन कौशलों की शिक्षा प्राथमिक शिक्षा से ही दी जानी चाहिए। कथन क्या है? जीवन कौशलों की शिक्षा प्राथमिक शिक्षा से ही, यानी शुरुआत से ही देनी चाहिए। अब इसके अंदर कौन सा अवधारणा अंतर्निहित है? छात्रों के जीवन के कौशल छोटी आयु में ही सीख लेनी चाहिए क्योंकि ये उन्हें बेहतर भविष्य के लिए तैयार करता है। बिल्कुल सही बात है, जीवन कौशल की शिक्षा प्राथमिक शिक्षा से ही, यानी कि छोटी आयु से ही, है ना। तो छात्रों को जीवन में कौशल छोटी आयु से ही सीख लेना चाहिए क्योंकि उन्हें बेहतर भविष्य के लिए तैयार करते हैं। ठीक है, दूसरा, छात्र अपनी नौकरी के लिए जीवन कौशल सीखने हेतु पैसे देकर औपचारिक कोर्स कर रहे हैं। यह बात क्या इसके अंदर अंतर्निहित है कि छात्र कौशल सीखने के लिए पैसे दे रहा है, है ना, या कहीं कोर्स कर रहा है, ऐसा तो कुछ नहीं है। तो दूसरा आपका क्या हो जाएगा, अंतर्निहित नहीं है। यह अंतर्निहित नहीं है, केवल एक अंतर्निहित नहीं, अंतर्निहित है इसके अंदर, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प ए जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यह था आपका आखिरी क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं कि Statement और Assumption का जो आपका कॉन्सेप्ट है वो अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जो पीछे के साल में क्वेश्चन पूछा गया है, जो लेटेस्ट क्वेश्चन आपका 2018 में पूछा गया है, इसके अलावा जो 2021 में एनटीपीसी वाला पेपर हुआ है, उन क्वेश्चंस को लेकर के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह का क्वेश्चंस आपका पूछा गया है। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही, वापस मुलाकात होगी अगले दिन फिर से एक नए वीडियो में। Thank you, जय हिंद।